इस सॉल्डिंग रॉड में कोई इंक नहीं डलती, लेकर मैं अपनी माइंड पावर से बगैर इंक के इस पेपर पे लिख सकता हूँ. लेकिन कैसे? To understand this, we first need to understand how thermal printer works. कम्प्यूटर में मजूद इस डॉक्रमेंट को अगर मैं इस पेपर पे देखना चाहता हूँ, तो उसके लिए मुझे एक प्रिंटर की जुरूरत होगी. वर्किंग के लिहाँ से प्रिंटर्स दो तरह के होते हैं, टेडिशनल प्रिंटर्स पेपर को फिजिकली टैच करके प्रिंटिंग करते हैं, इसलिए इनको impact printers कहते हैं, जैसे line printers और dot matrix printers बगएरा, लेकिन modern printers ऐसा नहीं करते, बलके ये paper को directly contact ही नहीं करते हैं, इसलिए इनको non-impact printers कहते हैं, जैसे laser jet printers और thermal printer बगएरा, दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज होने वाला printer ये laser printer है, तो आखिर ये काम कैसे करता है, laser printer में इस तरह का एक toner होता है, toner में ink होती है, जो powder की form में होती है, actually ये electrostatically charged particles है, toner के साथ एक drum होता है, जिसे photoreceptor drum कहते हैं, computer से command मिलते ही printer में मुझूद laser एक mirror की मदद से, इस drum पे image create कर देती है, अब drum की इस हिसे पर negative charge है, जबके toner की इस हिसे पर positive charge है, तो toner का ruler इस negatively charged drum को अपनी तरफ attract करेगा, और इस तरह ये drum पे ink को paste कर देगा, और इस drum की मदद से इस paper के उपर ink को paste कर दिया जाएगा, और हमारा print ready है, इस salding rod में कोई ink नहीं डलती, लेकर मैं अपनी mind power से बगएर ink के इस paper पे लिख सकता हूँ, लेकिन कैसे, to understand this, we first need to understand how thermal printer works, आपको अक्सर grocery store से या ATM से इस तरह की receipts तो मिली ही होगी, actually ये इस तरह के thermal printer से print की जाती है, thermal printer में इस तरह के circuit board होता है और ये एक heated head होता है, और इसमें use होने वाला paper कोई arm paper नहीं होता, बलके heat sensitive paper होता है, computer से command मिलते ही circuit board इस heating head को use करके paper को image के accordingly heat कर देता है, और इस तरह page के उपर printing हो जाती है, thermal paper सिर्फ एक side से heat sensitive होता है, जैसे अगर मैं इसे head straightener से गुजारूं, तो ये पूरा paper black हो जाता है, लेकिन इसकी back side पे कोई फरक नहीं पड़ा, तो इसका मतलब ये हुआ कि thermal printer में किसी किसम की ink use ही नहीं होती, बलके thermal paper को heat करके print किया जाता है, तो soldering rod की मदद से लिखते हुए, मैं कोई अपनी mind powers को use नहीं कर रहा था, बलके मैंने इस rod को बहुत जादा गरम किया हुआ था, जो heated head का का काम कर रहा था,